आज हम चाय के कप से पंका तयार करना सीखेंगे इसके लिए हमें गंप, कटर, कार्डशीट और थर्माकॉल का ग्लास की जरूरत है एक थर्माकॉल का कप ले और इसकी सते काट ले और इसके बाद कप को उचाई में पहले आदा काट ले इसके बाद बिल्कुल एक बराबर उसके चार टुकडे काट लें जिससे के पंके की चार बलेड बने इस तरह से इसके बाद दो कार्ट शीट के टुकडे ले और इसके दर्मियान एक तूट पिक को कस के डाले फिर दूसरी भी डाले अब दोनों के दर्मियान हम इन चार पंखों के किनारों को गोंद लगाएं और फिर दोनों कार्डशीट के दर्मियान इनके किनारों को दबा कर चस्पा कर लें अब आपका पंखा बिल्कुल तैयार है और इसको एक सक्त मश्रूब नली में डाल कर बाहर हवा में ले जाएं और इसे चलता हुआ देखें आप इसे घर में भी पंखे के नीचे रख सकते हैं और आपका पंखा जोर से गुमेगा